नवस्कार आप देखरेंगे नियूज राजस्थान में आपके साथ अरेनुम जहांशेख वेडिंगे शुरुबात बड़ी खबर से सीये मर्शोग गैलोत से मुलाकात के बाद एमेले की नाराज़गी दूर हुए च्छी विधाय का जो जाएंगे उदेपूर आपको बता द इंगा भी जाएंगे उदेपूर बिती राद कदी गंट मुखिमनती के साथ चर्चा हुई है उसके बाद सेहमती बन चुकी और ऐसे में अब चो थोड़ी देर में सीये मर्शोग गैलोत जैपूर से रवाना होंगे और उनके साथ 6 विधायक उदेपूर के लिए जाएंग ऐसे में मुखिमनती अशोग गैलोत जो है उदेपूर पहुच रहे हैं ये बड़ी खबर मुखिमनती अशोग गैलोत फिलाल एरपोर पहुच चुके हैं जैपूर एरपोर पर पहुचे उनके साथ 6 विधायक और उदेपूर जा रहे हैं और ऐसे में मुखिमनती अशोग जैपूर से रवाना हो रहा है ये लगतार बड़ी खबर आप तक पॉफचार है पॉलपल की अपडेट आप तक दे रहे हैं और ऐसे में राज्योसभा करन जो है वो सथ चुका है सियासी पारा हाई साफ तोर पर नज़र आ रहा है मुखिमंती अशोग गैलोत उदेपूर जा कि ये बड़ी खबर आप तक पॉफचार है मुखिमंती अशोग गैलोत पहुचे एरपूर्ट और ये बड़ी खबर आप तक पहुचे आ रहे मुखिमंती अशोग गैलोत पहुच चुके है ये जैपूर एरपूर पहुच चुके उदेपूर के लिए रवाना होंगे आपको बता देक ये रिदायक और हैं उदेपूर के नीजी होटल में ठहरे वे हैं और मुख्यमंती अशोग गैलोत वापस कल देर रात तक चर्चा हुई है MLA के साथ और ऐसे में अब जो है मुख्यमंती अशोग गैलोत एरपूर्ट पहुच चुके है उदेपूर के लिए रवाना हो रहे है थोड़ी देर में उदेपूर के लिए रवाना होंगे ति बड़ी खबर आप तक लगतार पहुचा रहे मुख्यमंती अशोग गैलोत उदेपूर के लिए रवाना होंगे पलबल की अबडेट इंडिया नीज राजस्थान आप तक पहुचा रहा है और ऐसे में मुख्यमंती अशोग गैलोत एरपोर्ट पर है और अब से थोड़ी देर में उदेपूर के लिए रवाना होंगे तो राजसबा चुनाओ का रण सच चुका है और ऐसे में सियासी पारा हाई देखने को मिर रहा है गैमा गैमी भी साफ तोर पर देखी जा रही है और सीम अशोग गैलोत देर राद तक विधायकों के साथ उन्होंने बैठक किये और क्योंकि कई विधायक ऐसे जो नराज शेल रहे और ऐसे में उन्हें मनाने की कोशिश जो है तमाम दिगज कर रहे है जीदेख準 गैलोत देर राद तक उन्होंने चरचा कि और उसके बाद जो है आज मुख्यमंथी अशोग गैलोत खुद उदैपूर पहुँच रहे च्ही विधायकों है जो मुख्यमंथी अशोग गैलोत के साथ उदैपूर जाएंगे तो आपसे थोड़ी देर में मुख्यमंत्री अशोग गैलोत एरपोर्ट से रवाना होंगे उदेपूर के लिए ये पलपल की अपडेट हम आप तक लगातार पहुचा रहे थोड़ी देर में उदेपूर के लिए रवाना होंगे सायोगी दिनेश जूर चुके है दिनेश और सीएम अशोग गैलोत एरपोर्ट पर इस वक्त मौझूद है रवानगी कब है क्या कुछ फिलाल अपडेट है जी देखे मुखे मंतरी अशोग गैलोत अब से थोड़ी देर पहले जैपूर के एरपोर्ट के जो स्टेट हैंगर है वहाँ पर पहुंच है और पहले से जो छे विदाएक है मंतरी राजेंदर गुडाज, वाजी बलीज, संदीप यादर, लाखन मिना, गिरीराज मलिगा और छिलाई लाल बेरवा वो सीएम असोग गैलोत का ही इंबजार कर रहे थे तो चार्टर की तरफ सीएम असोग गैलोत बढ़ रहे हैं और फोड़ी देर बाद ये चार्टर उडान बरेगा उदेपूर के लिए और करीब एक वजे ये सबी छे विदाएक और मुखे मंतरी असोग गैलोत उदेपूर पहुंच जाएंगे तो बाड़े बंदी के तीजरे दिन आज मुखे मंतरी असोग गैलोत उदेपूर जा रहे हैं और अपने साथ उन छे नाराज विदाएकों को भी लेकर जा रहे हैं जिनसे देर राद उन्होंने मुखे मंतरी आवाज पर मुलाकात की दर्चा की और उनकी समझ्याएं जो ड बड़ी जीत यहां पर मुखे मंतरी असोग गैलोत ने अपनी राजनेतिक चातुरत्या और पोसल से जीती हैं तीन दिन से इन नाराज विदाएकों को मनाने की कोशिशे जारी हो रही थी और राद को वो कोशिशे रंग लाई और इच्छे विदाएक राजी हो गए और जाने की कोशिश की गई और यहां पर साफत और पर जिस तरीके से तमाम जो छे विदाएके वो से मशोग यलोत के साथ जा रहे हैं तो दिनिश कह सकते हैं कि अब पार्टी में आल इस वैल है यह बिलकुल पार्टी के लिए एक बड़ी कह सकते हैं कि खुशी की खबरी है जो छे विदाएक लगाता नाराज की जता रहे थे मेडिया में खुल कर अपनी नाराजगी जाहिर कर रहे थे वो अब डेमेज पंतोर हो गया है वो सीजें अब दूर की बाते हो चुशे और खुशने विदाएकों ने बाकाइदा रात कोई कह दिया कि सब ओल इस वैल है उ अंदर स्टेट हैंगा पर मुझूद है चार्टर में वो बैठ चुके हैं छे विदाएक ओलेडी चार्टर में पहले से बैठे हुए और थोड़ी देर में अब चार्टर उड़ने वाला है बिलकुल दिनेश आप भी लगतार हमें पलपल की अपडेट दे रहे हैं अब से देर में जैपूर से रवानगी होगी सीम अशोग गैलोद की और छे विदाएक और भी है दिनेश इसी के साथ अगर हम बात करें तो अभी तक विदाएकों का आखड़ा कितना हो चुका है उदेपूर में जी देखिए के अंदर की तस्वीर आच चुकी है एक्स्क्लूजिव तस्वीर आच चुकी है जिसमें मुख्य मंत्री असोग गैलोद के साथ ये विदाएक मौजूद है और हम जल्द ही जो अपने पीचार टीम है उनसे वो फोटो भी प्ले कराएंगे कि किस तरह जो है वो बेड़ चुके हैं और उड़ने वाले हैं ठीक दिनेश आप भी नजर बनाया रखेगा लगतार पलपल की अपडेट भी हम आपसे लेते रहेंगे तो आपको बता दे कि अपसे थोड़ी देर में जो है उड़ान होनी है सीम अशोक गैलोत और छी विधायक जो है उनके साथ मौझूद है मुखिमंती अशोक गैलोत एरपोर्ट से उड़ैपूर के लिए रवाना होनगे अपसे थोड़ी देर में जो है उड़ैपूर के लिए रवाना होनगे आपको बता दे कि देर राह तक जो तरीके से विधायकों के साथ चिंतन मंतन का दौर जो है वो देखने को मिला क्योंकि छी विधायक ऐसे थे जो नाराज चल रहे थे खेमे से क्योंकि उनकी जो नाराजगी थी वो भी जायर थी लेकिन तमाम दिग्गत जो है चाहे बात करें सीए मर्शोग गैलोट की PCC चीफ गुविन सिंग डोटास तर लगतार तमाम विधायकों को मनाने की कोशिश में जुटे वे थे और कहीं ना कई रंग यहाँ पर जो है साफ नजर आया है और यहाँ पर जितनी भी विधायक नाराज चल रहे थे अब वो मान चुके है तो साफ पहुशने वाला हैं तो छे विधायक सीम अशोग गैलोट के साथ उद्यपूर के लिए रवाना होंगे मुखिमंती अशोग गैलोट एरपूर से रवाना होंगे अपसे थोड़ी देर में तो लगतार यह पलपल की अपडेट दे रहे हैं आपको बता दे कि राज्यो गैलोट ने उन्हें बुलाया अपने आवाज पर उनके साथ मुलकात हुई है और यह मुलकात जो है इस दर्मियान राज्यो सबत चुनाओ को लेकर चर्चा की गई इस दर्मियान उनकी नाराजगी को लेकर चर्चा की गई और यही कारण है कि नाराज 6 विधायक जो है उन तुर्फ यहां करें जाफ होने फोड़ी दिया याजश्तान आप तक पहुंचा रहा है आपको बता देखी जिस तरीकर से मीडिया रिपोर्ट सामने आये थे रिभेंट्र फन्ट यह सब चे विदायक जो थे वह आफ़ी नारास थे और उससे पहले जो हैं विधाईक संदीप यादफ के घर पर उन्होंने बैठर की थी संदीप यादफ के घर राजेंद गुडा लाखट मिना वाजी बली हिलाडी लाल विर्वा और गिर्राज मलिंगा पहुचे वे थे वहाँ पर उन्होंने चिंतन बैठर किया है चर्चाय की गई ए उसके बास जो है सियम राजगीती राजोसभा चुनाओं को लेकर क्योंकि तो यह इस्क्लूजिव तस्वीरें इंग्या न्यूज राजस्तान आप तक पहुच्छा रहे हैं यह वो तमाम उच्छी बिधायक है और सियम अशोग गहलोत के साथ उधेपूर के लिए रवाना हो रहे हैं यह तस्व बली खिलाडी लाल बेर्वा और गिर्राज मलिंगा भी मौजूद है तो यह इस्क्लूजिव तस्वीरें इंग्या न्यूज राजस्थान इस वक्त पहुच्छा रहा है आप तक और लगता यह इस्क्लूजिव तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर हैं अब तो थोड़ पहुचा रहे हैं जहां पर विमान के अंदर छे विधायक और सीम अशो गैलो साफ तोर पर नजर आ रहे हैं और उनकी मुस्कान से लग रहा है कि आल इस वेले पार्टी में अब किसी भी तरह का मन मुटाव नहीं है तो आपको बता दे कि तस्वीर में जो है राजिंद्र गुणा लाखन मीना वाजी वली खिलाडी लार बेरवा और इसी के साथ गिरिराज मलिंगा जो है साफ तोर पर तस्वीरों में नजर आ रहे हैं वो खत्म हो चुकी है तो ये तस्वीरे ये बया कर रहे हैं कि अब नाराज़गी नहीं है और यही कारण है कि अब उदेपूर में बारवंदी के लिए तमाम विधायक जो है वो जा रहे हैं खुद सीम अशोग गैलोट जा रहे हैं आपको बता दे कि निर्दन ये विधाय पर चर्चा की मंतन किया क्योंकि जुस तरीके से राज्यसभा चुनाव को लेकर सियासी पारा जो है वो काफी हाई देखने को मिल रहे हैं और कहीं ना कई वार पलट वार का सिलसला भी साफ तोर पर इस राज्यसभा चुनाव में देखने को मिल रहे हैं और ऐसे में जो छे जो है वो मान चुके क्योंकि देराग खुद सीम अशोग गैलोत ने सभी विधायकों को अपने आवास पर गुलाया था उनसे मुलाकात की थी उनकी नाराज़गी को लेकर बाद चीत हुए और सहमती बन चुकी है और यही कारण है कि जैपूर से रवाना हो चुके है सीम अश जो है विधायकों के जो बता दे कि इसमें विधायकों के चैरे पर जो मुसकुरहाट है उससे साफ जाहिर हो रहा है कि उनकी नाराज़गी खत्म हो चुकी है तो सीम अशोग गैलोत के साथ तमाम विधायक जो है वुदेपूर के लिए रवाना हो चुकी है तो नाराज अच्छी विधायकों ने देर रात मुख्यमंति अशोग गैलो से मुलाकात की और उसके बाद विधायकों ने उदेपूर में बाड़े बंदी में जाने की जो है घोशना कर दी है सयोगी दिनेश हमा साथ जो चुके है दिनेश क्या कुछ अब बेट सी है मशोग गैलोत रवाना हो चुके अपने विधायकों के साथ ये रन्वे पर अभी चार्टर खड़ाता तो इसमें नेट्वरक भी था और सब कुछ था और बाकाइदा उन्होंने इंडिया न्यूज राज़स्तान से ये तश्वीर शेयर करी है चार्टर के उडान भरने से पहले खाजी बली के पीछे जो आपको दाड़ी के अंदर नजर आ रहे हैं वो लाखन मिना के बगल में जो सीट पर बेठे हुए हैं वो है मंतरी राजेंदर गूटा और राजेंदर गूटा के पीछे हैं कॉंग्रेस विधायक गिरिराज मलिका और जो सामने खड़े नजर आ र खाजी हुई उन्होंने अपनी और अपने विधान सबाद खेतर से जूड़ी समझ जया हैं डिमांड और मांगे कीम असोग एलोग के सामने रखी करीब राज 11 बजे इनकी के साथ वारता शुरू हुई तो राज 12 बजे तक चली उसके बाद मुख्यमंदरी काराले की तरफ से तस्वीरे जारी की गई इन विधायकों के साथ विधायकों का जो गुस्सा था और जो नाराजगी थी वो खत्म हो चुकी है दिनेश लगतार आप भी नजर बनाये रखेगा आगे भी लगतार आपसे अपडेट लेते रहेंगे फिलाल तमाम जानकरी के लिए आपका बह